Hello everyone, welcome to our YouTube channel Everyday Life हमारी इससे पहले के वीडियो में हमने जाना की भारत में अक्सर सूजी या रवा किस गेहूं से बनती है और सूजी और सेमलीना में क्या अंतर है आज की हमारी रोचक और उपयोगी जानकारी है बारीक सूजी और मोटी सूजी के विशाय में तो चलिए शुरू करते हैं आज सबसे पहले है ये बारीक सूजी जिसको भारतिय मानक ब्यूरो के निर्देशों में स्मॉल पार्टिकल ग्रेड के नाम से लिखा गया है यानि कि आप सरल शब्दों में से छोटे कण भी कह सकते हैं निर्देशों के तीन नियमों में से एक है कि बारीक सूजी के 98 प्रतिशत दानों को 200 माइक्रॉन की चन्नी से चन जाना चाहिए एक माइक्रॉन एक मिलिमीटर का यानि कि एक एमेम का एक हजारवा हिस्सा होता है वैसे ये सभी नियम सूजी बनाने वालों के लिए हैं यहां एक उप्भोगता के रूप में हमें यह पता है कि यह उत्पाद भारतिय मानक के माप डंड पर बना है बारिक सूजी का इस्तमाल लगभग आटे और मैदे की तरह ही होता है इसको अकसर मैदे में गूंध कर और बहुत से नमकीन और मीठे विंजन बनाए जाते हैं बारिक सूजी मुख्य सामगरी के साथ साहयक सामगरी की तरह उप्योग होती है इसके उप्योग से गुंधे हुए आटे में अधिक ताकत और तले हुए पकवान में खस्तापन या कुरकुरापन आता है इस बारिक सूजी को गुलगप्पे, मठी और कई बार पूरी को भी खस्ता करने के लिए उसमें मिलाया जाता है और आज का हमारा दूसरा उत्पाद है मोटी सूजी मोटी सूजी जिसे भारतिय मानक ब्यूरो लाज पार्टिकल ग्रेट के नाम से लिखता है यानि कि आप इसे बड़े कंड कह सकते हैं बाजार में इस मोटी सूजी को कोर्स ग्रेनियूल भी कहा जाता है जैसा कि इस पाकेट पर भी कोर्स ग्रेनियूल लिखा हुआ है निर्देशों के अनुसार इसके 98 प्रतिशत दाने धाई सो माइक्रॉन की छन्नी में रह जाने चाहिए मोटी सूजी का उपयोग मुखे सामगरी की तरह विभिन तरह के मीठे और नमकिन वेंजनों में होता है हलवा, उपमा, लड़ू आदी में मोटी सूजी का ही उपयोग किया जाता है मोटी सूजी से बने खातेपदार बहुत ही स्वादिष्ट और खस्ता लगते हैं ये बारीक सूजी और ये मोटी सूजी ये दोनों ही भारतिये पक्वानों का अभिन अंग है जो बाजार में बड़ी आसानी से उपलब्ध है और इन दोनों का ही दाम 45-50 रुपे प्रती किलो से शुरू हो जाता है और अकसर उत्तर भारत में मोटी सूजी को रवा भी कह दिया जाता है लोग अकसर मोटी सूजी को पीस कर बारीक की तरह इस्तमाल कर लेते हैं और हम आशा करते हैं हमारी आज की जानकारी आपकी everyday life में ज़रूर उपयोगी रहेगी Thanks for watching and keep enjoying our everyday life